अब हमारे देश में हर छठे महीने चुनाव होते हैं, तो अब मोदी जी को बड़ी तकलीफ हो रही है, हर छठे महीने जनता में जाके उनसे कुछ कुछ कहना पड़ता है। तो वो कह रहे पांच साल में एक बार। भाई साहब अगर पांच साल में एक बार कर दिया तो पांच साल बाद सिलेंडर पांच हजार रुपए का मिलेगा, ये सोच लेना।
Rajasthan में चुनाव होने वाले हैं। सीएम arvind kejriwal का ऐलान शुरू हो गया, उनका लहर शुरू हो गया और उनके लहर से, उनके ऐलान से bjp और congress के लिए जो है मुसीबत खड़ी हो गई। जी हां दर्शकों, सीएम arvind kejriwal ने कल rajasthan में जबरदस्त ऐलान कर दिया चुनाव को लेकर। क्या कुछ कहा जरा गौर से देखिए।
मैंने बहुत सोचा ये one nation one election Modi ji क्यों कह रहे हैं, सोचने पे पता चला कि असलियत क्या है। एक चीज बताओ, पांच साल में नेता कब आपके अंडर में आता है? जब चुनाव होता है। उसके अलावा तो कोई कोई नेता अंडर में नहीं आता। अब हमारे देश में हर छठे महीने चुनाव होते हैं, तो अब मोदी जी को बड़ी तकलीफ हो रही है, हर छठे महीने जनता में जाके उनसे कुछ कुछ कहना पड़ता है। तो वो कह रहे पांच साल में एक बार। भाई साहब अगर पांच साल में एक बार कर दिया तो पांच साल बाद सिलेंडर पांच हजार रुपए का मिलेगा, ये सोच लेना। पांच हजार का सिलेंडर मिलेगा और मोदी जी पांच साल बाद आके कहेंगे दो सौ रुपए माफ कर दिए तुम्हारे। ये जो ढाई सौ रुपए किलो टमाटर हो रहा है ना, ये डेढ़ हजार रुपए किलो टमाटर मिलेगा अगर वन नेशन वन इलेक्शन कर दिया। कभी मत करना। मेरी तो मांग है वन नेशन ट्वेंटी इलेक्शन होने चाहिए, हर तीसरे महीने चुनाव होना चाहिए। हर तीसरे महीने चुनाव होगा, कम से कम ये कुछ तो दे के जाएंगे, है कि नहीं है? नहीं तो ये शक्ल नहीं दिखाएंगे अपनी, पांच साल शक्ल नहीं दिखाएंगे, ये घूमेंगे पूरी दुनिया में, पूरी दुनिया में घूमते फिरेंगे, हमारे को शक्ल नहीं दिखाएंगे ये। इंडिया में तो पांच साल बाद ही आएंगे फिर ये। तो वन नेशन हर साल चार बार चुनाव, हर तीन महीने में चुनाव होने चाहिए, हर साल चार बार चुनाव होने चाहिए। कभी छत्तीसगढ़ का, कभी rajasthan का, कभी मध्य प्रदेश का, कभी महाराष्ट्र का। शक्ल दिखाने तो आएंगे, कुछ तो करेंगे ये हमारे लिए। तो मेरा नारा है वन नेशन ट्वेंटी इलेक्शन होने चाहिए कि नहीं होने चाहिए?
जी हाँ दर्शकों, अगर rajasthan में आम आदमी पार्टी की सरकार बनती है तो जिस तरीके से आप दिल्ली में बिजली फ्री का फ़ायदा उठाते हैं, लुत्फ उठाते हैं, पंजाब में जैसे उठाते हैं वैसे ही आपको rajasthan मिलेगा। बिल्कुल उन्होंने फ्री का ऐलान कर दिया है और भी बहुत सारे ऐलान किए हैं। अब देखना यह पड़ेगा कि गुजरात में जब arvind kejriwal ने यह ऐलान किया तो उससे congress को भारी झटका लगा।
अब लोकसभा के भी चुनाव है, उससे पहले rajasthan, तो rajasthan में kejriwal की सक्रियता से, ऐलान से, बम्पर ऐलान से जनता किसके तरफ जाएगी, bjp या congress या फिर आम आदमी पार्टी की तरफ, ये एक सवाल है। लेकिन एक हकीकत है कि arvind kejriwal के ऐलान से bjp को भले ही नुकसान या फायदा हो, लेकिन congress को नुकसान होगा, इस बात की लिखित है, क्योंकि हमारे आप जानते हैं उनकी सरकार है। देखते हैं कि आखिर kejriwal के ऐलान पर इन लोगों का क्या रिएक्शन रहता है और rajasthan की जनता क्या कुछ कहती है। देश दुनिया के बेखबरों के लिए देखते रहे NEXT9NEWS। नमस्कार।